इस नए वीडियो में आपका स्वागत है इस नए वीडियो में हम आपको लेकर चलेंगे बिलोरु मद कलकता में बिलोरु मद जाने का सबसे west way है हावडा रेलेव स्टेशन से लोकल ट्रेन डिस्टेंस है 6 km आप बिलोरु मद पहुंच सकते हैं अगर आप कलकाता से आ रहे हैं बेस्ट वे रहेगा आपको मेट्रो, आपको दक्षनेश्वर मेट्रो आना पड़ेगा, आप सकाई वाक से भी दक्षनेश्वर मंदिर के गेर तक जा सकते हैं, दक्षनेश्वर सकाई वाक का टाइमिंग है सुबा 6 बज़े से लेके दपैहर क के 30 मिनद तक और शाम को 3 बज़े से लेके 8 बज़ के 30 मिनद तक दक्षनेश्वर मेट्र स्टेशन से दक्षनेश्वर जैटी का डिस्टेंस है 100 मीटर इस रास्ते में दोनों तरफ पूजा समगरी का समान है आप जहां से पूजा समगरी परचेज कर सकते हैं यहां से टिकेट कोंटर से हमने 11 रुपे का टिकेट परचेज किया फेरी का टाइमिंग है मानिंग 8 बज़े से लेके शाम के 8 बज़ के 30 मिनट लास्ट फेरी है बिलरू जाते समय दक्षनेश्वर टैंपल का खूबसूरत व्यू देख सकते हैं आज सचड़े है दक्षनेश्वर मंदिर में बहुत ज़्यादा बीड़ है सचड़े को मा काली की पूजा होती है इसलिए ज़्यादा बीड़ है शर्दालू सभी बिलोरू मट जाने के लिए आ रहे हैं ये है दक्षनेश्वर ब्रिज इसका एक और नाम है ववेकनन्त सेतू ब्रिज और इसके लफ साइड में है निवदित सेतू ब्रिज जेटी के अंदर बैठने के लिए अच्छी फैसलिटी है लाइव जैकड और ट्यूब भी एवलेबल है कुछ दूर चलते ही गंगा नदी के राइट साइड में दिखाई देगा खुबसूरत रामक्रिशन मट 20 मिनिट लगे बिलोरू मट फैरी गार तक पहुँचने के लिए फैरी गार से 50 मीटर डिस्टेंस पर है बिलोरू मट एंटरी गेट बिलोरू मट के अंदर फोटोग्राफरी और वीडियोग्राफरी अलो नहीं है मंदिर के राइट साइड में है फ्री शोज काउंटर यहाँ पे आप शोज रखके मंदिर के अंदर जा सकते हैं यह है बिलोरू मट में गेट एंटरी गेट यह सामने है रामक्रिशन मंदिर रामक्रिशन मंदिर के अंदर फोटोग्राफरी और वीडियोग्राफरी अलोर नहीं है मंदिर का टाइमिंग है सुबा 6 बच के 30 मिनट से लेके 11 बच के 30 मिनट तक और उसके बाद शाम को है 3 बच के 30 मिनट से लेके 8 बच के 30 मिनट तक रामकृश्न मंदिर के बैक राःट साइड में है रामकृश्न मठ प्रशाद कोपन आफिस आप जहाँ पे प्रशाद कोपन ले सकते हो सुबा 9 वजे से लेकर 17.15 वजे तद में गट एंट्री के राइट साइड में है स्वामी विवेकनद जी का मंदीर विवेकानन्द मंदिर के राइट साइड में है बेल का पेड कहते हैं स्वामी विवेकानन्द जी इस पेड के नीचे हमेशा बैठते थे स्वामी विवेकानन्द मंदिर के लेफ्ट हैंड साइड में है सार्दा मंदिर ये सामने है परशाद हाल आप देख रहे हैं काफी ज़्यादा लंबी लाइन लगी है परशाद का टाइमिंग है बारा बजे के बाद आपको पहले ही लाइन में लगना पड़ेगा गेट में आपको परशाद को उपन दिखा के आप एंटरी कीजिए राम करेशन बिलोरो मठ आपको वीडियो कैसे लगी कमेंट करके जुरूर बताएं मिलते हैं आपको नेक्स्ट व्लाग में